आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi friends, तो यहाँ क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, यहाँ क्वेश्चन में आपका दिया हुआ है elements A B C D and E have electronic configuration as shown in the table. ठीक है, यहाँ नीचे टेबल आपका बना हुआ है। हमसे फर्स्ट पार्ट में क्या पूछा गया है, name the element which belong to the second period. ठीक है, अब यहाँ पे आप समझिएगा, यहाँ पे हम लिख रहे हैं आपका, यहाँ देखिए हमसे पूछा गया है कौन सा एलिमेंट सेकंड पीरियड को बिलोंग कर रहा है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे समझिएगा, देखिए पीरियड नंबर जो होता है, फर्स्ट पार्ट बता रहे हैं, पीरियड नंबर आपका एक्चुअल में क्या बताता है, वैलेंस सेल को बताता है, वैलेंस सेल को बताता है। वैलेंस सेल आपका क्या होता है, आउटर मोस्ट सेल जो होता है उसी को हम लोग वैलेंस सेल बोलते हैं। यहाँ लिख दे रहे हैं outer most cell, outer most cell जो होता है वही आपका क्या होता है, वैलेंस सेल होता है। अब हम के का बात करें तो के आपका क्या होता है, फर्स्ट सेल, यहाँ समझिएगा फर्स्ट सेल। एल आपका क्या हो जाएगा, सेकेंड सेल, ठीक है। एम आपका क्या हो जाएगा, थर्ड सेल। यहाँ देखिए, अब यहाँ समझिएगा इस चीज़ को ध्यान से। अब हम यहाँ पे टेबल पे आते हैं, ठीक है, यहाँ पे टेबल पे हम देख रहे हैं, तो देखिए यहाँ पे इस चीज़ को देखिए, ए जो है आपका, यहाँ समझिएगा, ए जो है, ए का आपका देखिएगा यहाँ पे, तो ए का आउटर मोस्ट सेल कौन सा है, एल है, ठीक है। ए का आउटर मोस्ट सेल एल है, और एल हमने क्या बताया था, सेकेंड सेल को बिलोंग करता है, ठीक है, यानी इसका वैलेंस सेल आपका क्या है, सेकेंड है, ठीक है। तो पीरियड नंबर इसका क्या हो जाएगा, सेकेंड। तो ए जो है, यहाँ समझिएगा, ए जो है इसका वैलेंस सेल कौन सा है, इसका वैलेंस सेल जो है ये आपका क्या है, एल है, और एल आपका क्या होता है, सेकेंड सेल, अभी हमने बताया। तो ए आपका, ए का पीरियड नंबर क्या हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा, इसका पीरियड नंबर आपका सेकंड हो गया, ठीक है। आगे सॉल्व करते हैं, बी देखिए, बी का अगर हम बात करें, अब देखिए आगे आप देखिएगा यहाँ पे ध्यान से, देखिए B C D E, इन चारों में अगर आप देखिएगा तो इन चारों का वैलेंस सेल आपका क्या है, आउटर मोस्ट सेल आप देख सकते हैं, साफ देख सकते हैं यहाँ पे एम है, ठीक है। और एम हमने क्या बताया था, थर्ड सेल होता है, तो यहाँ पे हम इसी चीज को लिख रहे हैं, यहाँ समझिएगा, यहाँ लिखते हैं आपका B C D, ठीक है, ई, यहाँ देखिएगा B C D E, इन चारों का जो वैलेंस सेल जो है, वैलेंस सेल, इन चारों का वैलेंस सेल आपका क्या है, एम, और एम किसको बताता है, थर्ड सेल को बताता है, ठीक है। यहां समझिएगा, एम किसको बताता है, थर्ड सेल को बताता है। तो देखिए इसका पीरियड, इन चारों का पीरियड नंबर क्या हो गया, थर्ड हो गया, Period नंबर थर्ड हो गया। अब हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया था, सेकंड पीरियड किसका है, तो सेकंड पीरियड किसका आ रहा है, ए का आ रहा है, ठीक है। तो ये आपका फर्स्ट पार्ट हो गया। आगे देखिए क्वेश्चन में, यहाँ देखिए, यहाँ समझिएगा, देखिए सेकंड पार्ट में आपसे क्या पूछा गया है, name two elements which will exhibit a valency of one. पहले आप समझिए वैलेंसी होता क्या है, ठीक है, यहाँ पे हम समझते हैं। सेकंड पार्ट बता रहे हैं, वैलेंसी का मतलब क्या होता है कि कोई भी एलिमेंट आपका कितना इलेक्ट्रॉन गेन करे या लूज करे ताकि वो इलेक्ट-, ताकि वो नोबल गैस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एक्वायर कर सके, ठीक है। तो एलिमेंट आपका कितना गेन करे या लूज करे इलेक्ट्रॉन, ठीक है, ताकि वो नोबल गैस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एक्वायर कर सके। नोबल गैस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यहाँ लिख दे रहे हैं, इधर लिखते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एक्वायर कर सके, कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है, एक्वायर कर सके, ठीक है, या आप बोल सकते हैं अचीव कर सके, ठीक है। यहाँ समझिएगा इस चीज को ध्यान से, ठीक है। अब हम यहाँ पे टेबल पे आते हैं, जो आपका टेबल यहाँ दिया हुआ है, ठीक है, इसको समझते हैं। तो देखिए यहाँ पे अब हम टेबल पे आ रहे हैं आपका, तो ए में देखिए, ठीक है, ए का देखिए, ए के आउटर मोस्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, आउटर मोस्ट सेल कौन सा है, ए का एल है, ठीक है। यहाँ समझिएगा, एल में आपका, एल में आपके कितने हैं, तीन इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। अब देखिए अगर ए अपना तीन इलेक्ट्रॉन लूज कर दे तो इसमें टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएँगे, दो इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे, और दो इलेक्ट्रॉन टोटल किसमें होते हैं आपके, हीलियम में होते हैं। तो यहाँ पे हम क्या बोल सकते हैं, यहाँ समझिएगा, और हीलियम आपका क्या है, नोबल गैस, ठीक है। तो यहाँ समझिए, तो ए जो है, ए अपना तीन इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, लूज करेगा तो वो किसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एक्वायर कर लेगा, हीलियम का। हीलियम जो कि आपका क्या है, नोबल गैस, ठीक है। यहाँ समझिएगा, तो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं कि ए का वैलेंसी, यहाँ समझिए, ए का वैलेंसी आपका क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ठीक है। यहाँ समझिए, अब आगे चेक करते हैं, अब हम बी देखते हैं, ठीक है। अब बी का आउटर में उस सेल में कौन सा है, एम, एम में कितने हैं, एक इलेक्ट्रॉन। अगर अब देखिए, अगर बी अपना वन इलेक्ट्रॉन लूज कर दे तो इसमें टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएँगे, टू प्लस एट कितना हो जाएगा, टेन। टेन इलेक्ट्रॉन किसमें होता है, नियॉन में, जो कि आपका नोबल गैस है। तो यहाँ पे आप समझिएगा, यहाँ पे हम क्या लिख रहे हैं, बी जो है अगर वन इलेक्ट्रॉन लूज करता है, ठीक है, बी अगर वन इलेक्ट्रॉन लूज करता है तो ये इस, इसका किसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगा, नियॉन का, जो कि आपका क्या है, नोबल गैस है, ठीक है। ये आपका क्या है, नोबल गैस, यहाँ लिख दे रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे कितना इलेक्ट्रॉन लूज करना पड़ा, वन इलेक्ट्रॉन लूज करना पड़ा ना, तो इसका वैलेंसी आपका क्या हो जाएगा, वन।
वैलेंसी इसका वन हो गया, ठीक है। आगे चेक करते हैं, यहाँ समझिएगा, सी का बात करते हैं, ठीक है। अब सी में आपको देखना पड़ेगा एक चीज, यहाँ समझिएगा, देखिए सी का आउटर मोस्ट सेल में कितना है आपका, पाँच इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। अब समझिएगा यहाँ, अब देखिए सी, सी के आउटर मोस्ट सेल में कितना है, फाइव इलेक्ट्रॉन है। अगर देखिए सी अपना, सी यहाँ पे तीन इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो इसके टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएँगे, एट हो जाएँगे आउटर मोस्ट सेल में। और पहले से देखिए कितना इलेक्ट्रॉन है, टू और एट, तो देखिए टोटल इलेक्ट्रॉन इसमें कितने हो जाएँगे, एटीन हो जाएँगे। यहाँ पे हम आपका समझा रहे हैं, यहाँ समझिएगा, सी का बता रहे हैं, ठीक है। तो सी जो है, सी का पहले देख लीजिए कितने इलेक्ट्रॉन है, सी का आपका कुछ इस तरह से के एल एम है, ठीक है। यहाँ समझिएगा, यहाँ पे हम आपका बता रहे हैं इस तरह से है, ठीक है। यहाँ देखिएगा, तो सी का हम आपका बता रहे हैं ये टू एट फाइव है, ठीक है। अब हमने क्या कहा, हमने ये कहा, यहाँ समझिएगा कि आउटर मोस्ट सेल इसका कौन सा है, एम। अब एम में यहाँ पे तीन इलेक्ट्रॉन अगर गेन कर लेगा तो ये टोटल कितने हो जाएँगे इसका, एम में एट इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे, ठीक है। अब टोटल इलेक्ट्रॉन अगर आप काउंट करिएगा तो two plus eight plus eight, two plus eight plus eight कितना हो गया, एटीन इलेक्ट्रॉन। एटीन इलेक्ट्रॉन किसका, किसमें होता है आपका, ये आपका किसमें आ जाएगा, आर्गन में आ जाएगा, ठीक है। ये आपका आर्गन में आ गया, जो कि आपका क्या है, नोबल गैस। यहाँ समझिएगा नोबल गैस, ठीक है। अब देखिए तो नोबल गैस है तो देखिए यहाँ पे कितना, तीन इलेक्ट्रॉन आपको गेन करना पड़ा ना, देखिए यहाँ पे प्लस थ्री, तीन इलेक्ट्रॉन गेन करना पड़ा, तो सी का वैलेंसी हम क्या बोलेंगे, थ्री हो जाएगा। सी का वैलेंसी आपका क्या हो गया, थ्री हो गया, ठीक है। अब देखिए आगे हम चेक करते हैं आपका, यहाँ समझिएगा, यहाँ पे हम आपका बता रहे हैं आगे आपका क्या है, सी के बाद डी है, ठीक है। यहाँ समझिएगा डी को चेक कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिए डी के आउटर मोस्ट सेल का अगर हम बात करें, देखिए डी के आउटर मोस्ट सेल में कितना है आपका, सेवन इलेक्ट्रॉन। आउटर मोस्ट सेल आपका कौन सा है, एम, एम में कितना है, सेवन इलेक्ट्रॉन। तो देखिए डी एक इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा तो इसका आउटर मोस्ट सेल में कितने हो जाएँगे, एट इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे टोटल, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे डी को कितना, वन इलेक्ट्रॉन गेन करना पड़ेगा। अब वन इलेक्ट्रॉन जब गेन कर लेगा तो टोटल इलेक्ट्रॉन कितना हो जाएगा, यहाँ पे देखिए टोटल काउंट कर लीजिए, पहले से टू और एट था, टू प्लस एट, और देखिए इसमें सेवन में एक और इलेक्ट्रॉन ऐड करिएगा तो कितना हो जाएगा आपका, एट हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका कितना हो गया टोटल, एटीन इलेक्ट्रॉन आ गया। अब एटीन इलेक्ट्रॉन किसमें होता है आपका, आर्गन में होता है, जो कि आपका क्या है, नोबल गैस है, ये आपका नोबल गैस है। तो देखिए यहाँ पे आपको वन इलेक्ट्रॉन गेन करना पड़ा, ठीक है, वन इलेक्ट्रॉन आपको क्या करना पड़ा, गेन करना पड़ा, ठीक है। तो डी का वैलेंसी आपका क्या हो जाएगा, वन। यहाँ देखिए डी का वैलेंसी आपका वन हो गया। आगे देखिए हम ई का बात करते हैं, ठीक है।
यहाँ देखिए ई का बात करते हैं हम, तो ई का देखिए, ई का हम आपका लिख रहे हैं, ई देखिए, ई के आउटर मोस्ट सेल में देखिए यहाँ पे आउटर मोस्ट सेल कौन सा है, एट, एम है, एम में कितने, एट इलेक्ट्रॉन। इसका आउटर मोस्ट सेल का अगर हम बात करें, outer most cell, outer most cell कौन सा है, एम, और एम में इलेक्ट्रॉन कितने हैं, एट इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। यहाँ समझिएगा एम में आपके एट इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो देखिए ये अगर हम इसका वैलेंसी का बात करें तो ये आपका इसका वैलेंसी क्या हो जाएगा, जीरो, क्योंकि ना तो इसको इलेक्ट्रॉन गेन करने का जरूरत है ना तो लूज करने का, क्योंकि इसका ऑलरेडी ऑक्टेट कंप्लीट है, ठीक है। तो इसका वैलेंसी का अगर हम बात करें तो इसका वैलेंसी जीरो हो जाएगा, क्योंकि इसको ना तो इलेक्ट्रॉन गेन करने का जरूरत है ना तो लूज करने का जीरो जरूरत है, ठीक है। तो ये हो गया आपका। तो हमसे पूछा क्या गया था, हमसे पूछा गया था दो Elements ऐसा बताना है जिसका आपका वैलेंसी क्या आ रहा है, वन, वन आ रहा है, ठीक है। तो वो कौन कौन से एलिमेंट का वैलेंसी वन आ रहा है, ठीक है। तो बी एंड डी का आ रहा है, ठीक है। एक तो डी का आपका देखिए यहाँ पे वैलेंसी वन आ रहा है, ठीक है, और एक का आपका किसका आ रहा है, बी का वैलेंसी वन आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा, यहाँ दिखा रहा है आपका, देखिए एक हमने यहाँ बताया था, देखिए बी का, एक बी का आपका वैलेंसी वन आ रहा है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ लिख दे रहे हैं आपका। तो सेकंड पार्ट का आपका आंसर हो जाएगा B and D, B and D का वैलेंसी आपका क्या आ रहा है, वन आ रहा है, ठीक है। अब उसी तरह हम थर्ड पार्ट यहाँ देखते हैं। थर्ड पार्ट में आपसे क्या पूछा गया है, name another element which will have the same valency as the element C, ठीक है। अब यहाँ समझिएगा, देखिए सी एलिमेंट का अभी हम देखते हैं कि सी एलिमेंट का अभी हमने कैलकुलेट किया था, वैलेंसी पहले था कितना, यहाँ देखिए सी एलिमेंट का वैलेंसी हमने कैलकुलेट किया था, कितना आया था, थ्री आया था, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख दे रहे हैं थर्ड पार्ट हम का आपका बता रहे हैं, ठीक है। थर्ड पार्ट में देखिए सी एलिमेंट का वैलेंसी जो है ये आपका कितना आया था, थ्री आया था। तो हमसे पूछा गया है कि ऐसा कौन सा एलिमेंट है जिसका वैलेंसी सी का वैलेंसी के सेम होगा। तो देखिए सी का वैलेंसी थ्री है और कौन से एलिमेंट का वैलेंसी आपका थ्री आ रहा है। तो देखिए यहाँ पे हमने कैलकुलेट किया था, यहाँ देखिए तो ए का जो हमने देखिए ए का वैलेंसी कितना आ रहा था, थ्री आ रहा था, ठीक है। बी का वन आ रहा था तो बी ऑप्शन तो होगा नहीं, सी का आपका थ्री, ठीक है। तो देखिए ए और सी का दोनों का वैलेंसी सेम आ रहा है, यहाँ से आप देख सकते हैं ए का भी वैलेंसी थ्री और सी का भी वैलेंसी थ्री, ठीक है। और डी का डी डी का वैलेंसी वन आ जा रहा है तो ये तो होगा नहीं, ई का जीरो। तो सी थर्ड पार्ट का आपका आंसर क्या हो जाएगा, ए। ए का भी वैलेंसी आपका कितना आ रहा था, यहाँ पे हमने कैलकुलेट किया था थ्री, ठीक है, दोनों का वैलेंसी सेम आ रहा है, तो इसका थर्ड पार्ट का आंसर क्या हो जाएगा, ए, ठीक है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।